चतिसगर में विदासभा चुनाओं के लिए कॉंग्रिस ने मद्दान के दो दिन पहले अपना घोशना पत्र जारी किया है चतिसगर प्रभारी कुमारी शैल जाने राजधानी राइपुर में घोशना पत्र जारी किया इसमें किसान कर्ज माफी से लेकर स्कूल कॉलेज की निश्चुलक सिक्षा सहित कई योजनाओं की घोशना की गई इसे भरोसे का घोशना पत्र भी कहा गया है दो हजार देइस के चुनाओं का भोशना पत्र है साथियो ये हमारा कोई दोखे का पत्र नहीं है हमारा भरोसे का भोशना पत्र है और चटिसकर आगे बढ़े पिछले सालों में भी पांच साल हमारी सरकार रही चटिस गड़ आगे बढ़ा चालिस लाख लोग घरीमी रेखा से उपर उठे आने वाले समय में हमारे आगे की पीडियां उनकी नीम अच्छी रखी जाए शिक्षा स्वास्ते स्वावनमबर के लिए चटिस गड़िया गर्द के लिए चटिस गड़िया प्राइड के लिए हमारी सरकार काम करेगी इधर सभी संभाग मुख्यालेओं में पाथी के वरिष्ट नेताओं ने घोशना पत्र जारी किया मुख्य मंत्री भुपेश बगेल ने राजनान गाओं प्रदेश कॉंग्रस अध्यक्ष दीपक बैज ने बस्तर में उपमुख्य मंत्री टीएसी हंदेव ने सरगुजा में विदान सभा अध्यक्ष डॉक्र चरंदास महंत निबलासपूर में गोशना पत्र समिती के अध्यक्ष मुख्य अखबर ने कवर्धा और ग्री मंत्री तामरधुत साहु ने दुर्ग में गोशना पत्र जारी किया किसानों का कर्जा फिर से करेंगे माफ बीस कुंचल प्रतियकर होगी धान खरीदी जातिगत जनगर्ना का वादा शाष के स्कूनों एवं महाविद्यालियों में केजी टू पीजी तक निशल्क होगी सिक्षा सिलेंडर रिफिल करने पर पाथ सो की सबसीडी घर की महिला के बैंक खाते में 200 युनिट टक की बिजली होगी फ्री महिला स्वर्साहिता समूहों तथा सक्षम योजना अंतरगत के लिए रिण माफ सभी सरकारी स्कूलों को स्वामियार्पनन इंग्लिश एवं हिंदी मीडियम स्कूलों में अपग्रेड करने का बादा करीब 18 लाख गरीब परिवारों को मिलेगा खुद का आवास आगामी वर्षों में 790 ग्रामिन और द्योगिक पार्कों की स्थापना राजीव गांधी तेंदुपत्ता सन्राहक न्याय योजना के तहट तेंदुपत्ता सन्राहकों को देंगे 4000 प्रतिवर्ष बोनस